ये मूवी एक सच्ची घटना पर आधारी थे हैं इमा वाट्शन के लीड रोल में बनी ये मूवी एक बायोग्राफिकल ड्रामा है इस मूवी का नाम है कॉलोनिया मूवी की सुरुवात होती है एक देश चिली में और एर होता है 1973 एक एर होस्टेस लीना अपने कैपटन ड्रोमल के साथ एरपोर्ट जा रही होती है तभी लीना कार के बाहर देखती है कि कुछ लोग इस देश में प्रोटेस्ट कर रहे होते हैं और मंच पर उसका बॉइफरेंड डैनियल कुछ पर्चे फेक रहा होता है लीना अपने ग्रुप को कहती है कि वो काफी दिनों से अपने बॉइफरेंड से नहीं मिली है इसलिए वो चार दिन तक अपने बॉइफरेंड के पास रहेगी लीना देखती है कि उसका बॉइफरेंड यहां के प्रेजिदेंट सालवाडोर को सपोर्ट करता है डैनियल लीना को देख के बहुत खुश होता है और दोनों घर आ जाते हैं लीना और डैनियल बहुत दिनों बार्दे मिलते हैं इसलिए साथ में मिलकर कुछ quality time spend करते हैं डैनियल एक photographer है जो बहुत अच्छे photo लेता है लीना उसकी कुछ photos देखती हैं और कहती हैं कि तुम बहुत अच्छा काम कर रहे हो अगले दो दिन तक लीना डैनियल के साथ रहती हैं और डैनियल के साथ कुछ quality moment spend करती हैं लीना और डैनियल जर्मनी से चिली आये थे यहां चिली में अभी देश की आर्मी चिली के राष्टपती के खिलाफ हो गई हैं और पुरा देश दो गुटों में बट गया हैं और आए दिन यहां पर आर्मी वालों और राष्टपती के supporters के बीच में लड़ाईया चलती रहती हैं एक दिन लीना और डैनियल देखते हैं कि आर्मी वाले राष्टपती के supporters को मार रहे होते हैं तो डैनियल चुटके से फोटो ले लेता हैं तो आर्मी वाले उसको देख लेते हैं और उसको पकड़ लेते हैं डैनियल और लीना को दूसरे लोगों के साथ एक ट्रक में भर कर एक ग्राउंड में लाया जाता हैं जहाँ पर बहुत सारे आर्मी ओफिसर्स खड़ेनियल की तरफ इसारा करता हैं और कहता हैं कि ये राश्टपती सालवे डोर के पोस्टर्स बनाता हैं और उनका सपोर्टर ह साथ में ये जर्मन नागरिक भी है इसके बार में डैनियल को आर्मी वाले वहां एक वैन में बिढ़ाते हैं और उसको वहां से कहीं ले जाते हैं लीना बहुत सैड होती हैं और उस वैन को ध्यान से देखती हैं लीना और बाकी लोगों को आर्मी वाले छोड़ देते हैं ड बताता है उसे यहां से जगह बाखरी से बिलकूल कटी इस जगह का नाम है कोलोञिया क् truths यानि की भनिवों करता है तो बेकिन क्या सब्सक्राइब अभर में कि वाला बोलता है कि हां तुम जोइन कर सकती हो लेकिन आज तक जो भी कॉलोनिया गया है वो कभी वापस नहीं आया है लेना कॉलोनिया जाने से पहले अपने कैप्टन फ्रेंड को एक लेटर लिखती है और बताती है कि शौरी मैं चार दिनों में काम पे वापस नहीं राता है कि खेतो कुंप पार करके माउंटकें के पर जाओगी तो तुम्हें कॉलोनिया अपने आप दिख जाएगा लिमा वस separate है और खेतों हाँ मैं इस organization को जोईन करना चाहती हैं फिर वो लेड़ी लीना को अंदर ले जाती हैं अंदर जाते हुए लीना देखती है कि वहाँ पर बहुत सारे खुटे पिंजरों में बंदे हुए होते हैं जो लीना को बहुत अजीब लगता है अंदर जाने पर वो लेड़ी लीना का पाश्पोट रख लेती हैं और पॉल के पास जाने क्या इसारा करती हैं और्गनाजिशन का ओनर और लीडर पॉल लीना को चेर पे बैठने के लिए कहता है जनरल इंट्रोडक्शन के बाद में पॉल पूसता है तुम एक बहुत ही खुपशुरत लड़की हो क्या तुमारा कोई बॉइफरेंड है लीना कहती है नहीं मैं गौड का रस्ता फॉलो करती हूँ पॉल कहता है कि तुम जूट बोल रही हो तुमारे अंदर जूट बोलने वाला स्तैतान चुपा है तुम अपना एपरेंड उतारो लीना खड़ी होके चुपचाप अपना एपरेंड उतार देती है पॉल कहता है सर्ट भी उतारो लीना सर्ट उतारने लगती है तो पॉल उसको टक्टकी लगा के देखता है लीना सर्ट को पुड़ा खोल देती है तो पॉल खड़ा होकर लीना को स्मेल करने लगता है और बोलता है कि क्या तुम अपने आपको ठच करती हो तो लीना बोलती है नहीं, मैं सिर्फ और सिर्फ तुमारे लिए यहां पर आई हूँ। यह सुनके पॉल लीना को गले लगा लेता है। लेना काल की तबियत खराब हो जाती हैं, उसको कॉलोईया के हॉस्पिटल में लाया जाता है। यहां पर ते भूसरों की नजर से बचने के लिए वो लोगों के सामने पाघन होने की अकिला होता है। तो वहाँ पड़ी एक चाबी से एक दर्वाजा खोलता है जिसमें वो एक कैमरा और कुछ फोटो रखे हुए थे डैनियल को समझ में आता है कि एक फोटो लैब है उसी राट गिसे राट डोरा नाम की लड़की को जबर्दस्ती अपने साथ में ले जाती है तो लीना उसके पीछे जाती है लीना खिड़की से देखती है कि एक हॉल में डोरा को सब आद्मियों के सामने बिठाया गया होता है और वहाँ पर पॉल भी खड़ा होता है उन्ही आर्वियों में लीना अपने बॉइफ्रेंड डैनियल को भी देखती हैं लीना को पता चलता है कि दोरा को किसी लड़के डिटर से साधी करनी थी और ये बार पॉल को पता चल जाती है तो पॉल उसको पनिश करने के लिए यहाँ पे लाया होता है पॉल उसके ही बॉइफ्रेंड डिटर को बुला के दोरा को थपड़ मारने को कहता है डिटर उसको थपड़ मारता है और पॉल डोरा को और पनिश करने के लिए सब लोगों को उठकर दोरा को थपड़ मारने के लिए बोलता है और सब लोग उटके डोरा को मारने लगते हैं तभी एक आदमी खिड़की पर खड़ी लीना को देख लेता है तो लीना वहाँ से भाग जाती है पॉल लड़कियों के रूम में आता है और वहाँ वो किसी को नहीं धून पाता क्योंकि वहाँ पर सब सही होता है वो गिसेला की गलती समझ के गिसेला को बहुत मारता है अगले दिन उसी हॉल में सब आदमियों के सामने लीना को बुलाया जाता है फिर पॉल लीना के पास आकर कहता है कि तुमारी आत्मा पवित्र नहीं है पवित्र करने के लिए क्यार तुमें सब के सामने नंगा कर दिया जाए और कॉल लीना को जोर से थपड मारता है दूसरी तरफ डैनियल कार खाने से एक टॉट्च चुरा के बाहर जाने का रस्ता ढूनने लगता है बाहर जाते समय डैनियल को भिजली के तारों से जटका लग लगता है और कॉलोनिय का सायरन बजने लगता है तो इधर हॉल में जो सब लोग लीना को मारने उतरने वाले थे वो सायरन सुनके भागने वाले को पकड़ने दोड़ते हैं उस दिन को लोग कोई इंपोर्टन डेस्ट आने वाला था और सब लोग अच्छे कप्ड़े पहन की acting कर रहा था परेड के टाइम पे लीना डैनियल के पास जाती है तो डैनियल लीना का हार पकड़ेता है लीना डैनियल को कहती है कि आज रात को मुझे आलू के गोदाम में मिलना आज मेरी night script है और अपनी फोटो वाला cross डैनियल को दे देती हैं जब वो आर्मी का ऑफिसर कोईजन गेस्ट के टेस्ट की बात करता है तो पॉल डैनियल की तरफ रिसारा करता है कि हम टेस्ट इस पर करेंगे परेड़ वाली ज्राथी डैनियल अपने वार्डन से गार्ड की ड्यूटी लेता है और लीना से आलू के गोदाम में मिलता है जहां लीना डैनियल को बताती है कि वो उसको लेने के लिए यहां पर आई है और उसने जान बूझ कर को जॉइन किया है तभी डैनियल अपने प्रेयर के नीचे कुछ खोकला मैसूस करता है घास अटाने पर उसे वहां पे टनल मिलता है टनल में डैनिय का लेडर उसके पॉजन गैस का टेस्ट करवाने वाला होता है इसलिए उसकी ब्लड रिपोर्ट मंगवाई जाती है जब डैनियल वहां से जाता है तो उसका क्रॉस वही गिल जाता है जो एक नर्ट्स उर्सेल को मिलता है और उसे पता चलता है कि डैनियल को लेने के लिए यहां पे आई हुई है अगले दिन दैनियल फिर लीना से आलू के गोदाम में मिलता है डैनियल लीना को बताता है कि नीचे बहुत सारे टनल्स हैं जो किलो मिटर्स तक पैले हुए हैं लेकिन सिर्फ एक ही टनल ऐसा है जिसमें एक लोहे कर धरवाजा लगा हुआ है और मु powin लेना को बताता है तभी गिसला से आने की आवार जाती है डैनियल टनल के उंदर चलाता है लेकिन ए फोटव के उपाल्टी रख देतीती है गिसला एक नर्स उत्सला कören चीलने के लिए मैं चाकु devolve गई हुँा तो उरसलो लेने के लिए जाती है फिर उरसल लीना को कहती ह कि मुझे पता चल गया है कि तुम यहाँ पे क्यों आई हो लेकिन फिर भी मैं किसी को नहीं बताऊंगी लीना उटसेल के क्लोज हो जाती है उसी समय गिसेला आती है और बाल्टी उठाती है तो उसे वो फोटो दिख जाता है फिर पॉल लीना को कुतों से डरा कर पूसता है कि यह फोटो कहां से आई है तो लीना कहती है कि फोटो मेरी नहीं है मुझे नहीं पता तबी वहाँ पे डैनियल आता है और पॉल को कहता है कि मुझे पता है कि यह फोटो कहां से आई है डैनियल पॉल को लोहे के कारखाने में ले जाता है और फोटो लैब में दिखाता है कि यहां पर बहुत सारी फोटो पड़ी है। कारखाने में फोटो लैब देखकर पॉल कारखाने के वार्डन पर डाउट करता है और लीना और डैनियल को छोड़ देता है। लीना गिसेला के साथ बैडरूम की तरफ जाती है रात का समय होता है तो लीना देखती है कि गार्ड की ड्यूटी कर रहा डैनियल लीना को कुछ इसारा करता है और लीना गिसेला से पीछे चलने लग जाती है। थोड़ी देर बात में गिसेला देखती है कि लीना उसके पीछे नहीं चल रही है तो वो लीना को ढूनने के लिए वापस जाती है तो लीना आती हुई गिसेला पर डंडे से एकदम से वार करती है और गिसेला गिर जाती है लीना दोड़ कर पॉल के पास जाती है और पॉल और लीना दोनों आलू के गोदाम की तरफ भागने लगते हैं इनको भागते देखके कॉलोनिया के सायरन बजने लग जाते हैं और लोग इनको ढूनने के लिए बाहर निकल जाते हैं लीना और डैनियल जब आलू के गोदाम में पहुंसते हैं तो वहार देखते हैं कि नर्स उर्सेल जो की प्रेगनेंट थी आलू छिल रही थी लीना उसको भी साथ में ले जाती हैं और वो टैनल में एंटरी करते हैं और वहां से भागने लगते हैं भागते भागते वो लोहे के गेट पे पहुंसते हैं उर्सेल अपने साथ आलू छीलने वाले चाकू से लोहे के गेट को कारती हैं और टनल में आगे बढ़ जाते हैं पीछे हम देखे हैं कि पॉल डैनियल के बैडरूम में आता है और उसके गद्दे से बहुत सारी टैबलेट्स बाहर निकालता है जो डैनियल ने कभी नहीं लीट दूसरी तरफ डैनियल लीना और उसेल टनल पार कर रहे होते हैं तो टनल के आखरी एंड पर उनको पानी भरा हुआ मिलता है जिसको वो तैर कर पार करते हैं और टनल से बाहर आ जाते हैं बाहर जाते समय उर्षेल का पैर एक वायर से टकरा जाता है जिससे वहाँ लगी स्प्रिंग गन से गोली चलती है जिसकी वज़े से उर्षेल की मौत हो जाती है उरसल को वहीं छोड़ कर डैनियल और लीना एक ट्रक से लिफ्ट लेते हैं और चिली में जर्मनी की एमबेसी में जाते हैं एमबेसी में पहुंचने के बाद डैनियल अपने द्वारा ली हुई फोटोस को बताता है तब ही वहाँ पे एक लेडी आती है और पॉल और डैनियल को उनके नए पासपोर्ट देती हैं और कुछ नए कपड़े देती हैं लेकिन वो ये बताती है कि आज की फ्लाइट फुल है इसलिए टिगट तुमें नेक्स्ट फ्लाइट यानि की एक हफ़ते बार में मिल पाएगा लीना और डैनियल कहते हैं कि हमारी जान को खत्रा है हम एक वीक तर यहां नहीं रुख सकते फिर लीना अपने कैप्टन फ्रेंड रोमन को फोन लगाती है तो रोमन उसको बताता है कि तुम एरपोर्ट आ जाओ मैं तुम दोनों को यहां से ले जाओंगा डैनियल, लीना और एक एमबेसी का सीनियर ओफिसर एरपोर्ट के लिए निकलते हैं ये लोग एरपोर्ट पहुंचते हैं लेकिन सीनियर ओफिसर वहां पे कार नहीं रुखवाता तो लीना उसको पूछती है तो ओफिसर बताता है कि तुमारी सेफटी के लिए तुमें ज़र लीना का कैप्टन फ्रेंड रोमन दोनों का इंतजार फ्लाइट में कर रहा होता हैं दूसरी तरफ लीना ग्लास के विंडो से देखती हैं कि एर स्ट्रिप पर पॉल और एमबेसी का वो सीनियर ओफिसर हाथ मिला रहा था लीना और डैनियल वहां से भागने की कोशिस करते हैं लेकिन गेट बाहर से बंद होता है तभी वहां पर अपने आदमियों के साथ पॉल आ जाता है लेकिन डैनियल और लीना वहां पे नहीं मिलते हैं क्योंकि वह ग्लास विंडो से कपड़ा बांद कर वहां से भाग चुके होते हैं पॉल अपने आदमियों के साथ ली देख लेता है और प्लेए के अंदर ले लेता है और दोनों को उडाने को तयारी होता है कि पॉल एरपोर्ट आज उतर गए नीचे तो हम दोनों को पॉल मार देगा और कहती है कि रोमन तुम कर सकते हो कैप्टन रोमन सारे रूल को ताख पर रख के एर स्ट्रि पे फ्लाइट को स्टार्ट करता है और फ्लाइट वहां से टेक आफ कर जाती है और लीना और डैनियल रहत की सांस लेते हैं और जर्मी पहुंसते हैं और इस तरह से बहादूर और इंटेलिजन्ट एर होस्टेस लीना ने अपने बॉइफ्रेंड डैनियल को चिली की एक कुख्यात और्गनाईजेशन कॉलोनिया से बाहर निकाल दिया था और इस तरह ये ये मुद्वी एंड होती है